इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Ganeve London Luxury Shower Gel Dead Sea Salt and Mint मृत समुद्री नमक और पुदीने के तेल के साथ एक ताज़ा शावर जेल है, जो एक ताज़ा और हाइड्रेटिंग शावर अनुभव प्रदान करता है। मृत समुद्री नमक में मैग्नीशियम, कैल्शियम और पोटेशियम जैसे खनिज होते हैं, जिनमें एक्सफोलिएटिंग और हाइड्रेटिंग गुण होते हैं। ये त्वचा से मृत त्वचा कोशिकाओं और अशुद्धियों को हटाने में मदद कर सकता है, जिससे यह नर्म और चिकनी लगती है। पुदीने में सूजन रोधी और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं और यह छिद्रों की उपस्थिति को कम करने और त्वचा की समग्र बनावट में सुधार करने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मृत समुद्री नमक खनिज लवणों से भरपूर होता है, जो त्वचा को एक्सफोलिएट और हाइड्रेट करने में मदद कर सकता है, जिससे त्वचा मुलायम और चिकनी लगती है। इसके अतिरिक्त ऐसा माना जाता है कि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो त्वचा को शांत करने और ठीक करने में मदद कर सकते हैं। दो, पुदीना अपने ताजगी और ठंडक देने वाले गुणों के लिए जाना जाता है और ये त्वचा को साफ करने और आराम देने, जलन और सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। तीन, विटामिन ई उम्र बढ़ने के लक्षणों को कम करने और त्वचा को युवा और स्वस्थ बनाए रखने में मदद कर सकता है। ये त्वचा पर हाइड्रेटिंग प्रभाव भी डालता है, जिससे इसे मुलायम और कोमल बनाए रखने में मदद मिलती है। चार, passion fruit oil fatty acid से भरपूर होता है, जो त्वचा को हाइड्रेट और पोषण देने में मदद कर सकता है। इसमें सूजन रोधी गुण भी हो सकते हैं, जो त्वचा को आराम देने और ठीक करने में मदद कर सकते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।